हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल दोस्तों आज का वीडियो में बनाने वाला हूं एक ऐसी चीज पर जो शायद आप में से काफी लोग को पहले से पता होगा लेकिन मैं चाहता हूं कि जो लोग नई गाड़ी अभी खरीदे हैं जो लोग नई गाड़ी चलाना सीख बीकम दिखेंगी गाड़ी में अगर आप यह चीजे फॉलो करते हैं तो तो इस वीडियो को बनाने का आईए आइए सुबा सुबा जब मैं उठा यहां पर आठ बेके तकरीवन तो मैंने अपनी गाड़ी मुझे करें तो आप देखें यहां पर जैसे मैंने गाड़ी स्ट कहते हैं जो होता है जो इसको कहते हैं cold start, cold start यानि कि जब गाड़ी का जो है engine का operating temperature surrounding जो आपके आज-पास का वाता वाट इसका temperature है उससे match नहीं करता है तब जो है गाड़ी कुछ टेक्निस का उपयोग करती है जिसको जिसको जासे जो RPM हो बढ़ जाता है और cold start terminology उस case में भी गाड़ी start करते तो आप देखेंगे कि engine की noise बढ़ी हुई है और अगर आप RPM मेटर पर गौर करेंगे तो आपको RPM काफी बढ़ा हुआ दिखेगा जो कि दिर दिर नीचे आता जाता है इंजिन का जो ideal जो RPM होता है वो 700-800 होता है करीब-करीब और इस case में जैसे कि आप 800-800 पर आ जाता है तो इसका कारण क्या है और यह क्यों होता है और आपको इस situation में क्या करना चाहिए इस वीडियो में हम उसी विच्छा पर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हम कारण समझते हैं आपको पता है कि engine जो होता है वो जो पेट्रोल जो भी internal combustion engine है वो काम करता है उसमें एक engine oil होता है और वो काम करता है उसमें ignition का बहुत important role है और engine oil क्या होता है ठंडियों में जो उसकी viscosity है जो उसका गाढ़ापन है वो काफी बढ़ जाता है क्योंकि जो oil ठंडा हो जाता है तो जो उसकी बहने की क्षमता है जो आपने फिजिक्स बढ़ी है तो आपने की जो viscosity होती हो काफी कम होती जिसे को ज्यादा बह सकता है लेकिन आप अगर यही engine oil लेखेंगे जो की temperature खास अरके ठंडियों में जब इसका cool जब होता है यह तब इसकी viscosity काफी बढ़ जाती काफी गाढ़ा काफी चिपचिपा हो जाता है जैसे पूरी तरह से यह जो है पू तो air भी जो है काफी dense होती है तो वो चीज भी जो है चीजें जो है मैश नहीं करती जो है engine का operating temperature को जो है चीजें मिल नहीं पाती जो उसको चहें जो है ignition शुरू करने के लिए तो इस चीज के लिए क्या है कि आज कल की जो modern गाड़िया है उसमें आपको पता काफी सारी नए technology पहले गाडियों में काफी दिक्कत आती थी लोग चोक लगाते थे काफी दिर तक जिसे कि जो fuel injection बढ़ जाता था लेकिन आज कल गाडियों में आपको electronic fuel injection system आता है plus जो है आपको electric starter motor आते हैं साथ साथ जो है सबसे important चीज जो ECU जो गाड़ी का computer चोटा सा जो गाड़ी का दिमाग है वो काफी smart है वो काफी smart ली चीज़ों को handle कर लेता है और गाड़ी को warm-up करने के लिए वो automatically आप चाहे मलब कोई रखने जरोत नहीं पैर आपको कोई throttle देने जरोत नहीं आपको वो ECU जो है तो इसकी technology हो कैसे work करता है इसको proper नहीं discuss कर पाएंगे लेकिन मुझे लगता है कि मोटा मोटा में आप संजा दिया काड़ क्या होता है तो तीन चीजे है में लिए एक तो engine जो oil उसकी viscosity बढ़ जाती है दूसरा जो air है उसका जो हो काफी dense हो जाती है तृसरा जो mixture होता है air और जो fuel का वो compress नहीं हो पता properly तो engine जो है उसको heat up करने के लिए जो है रेप बढ़ा देता है जो ECU जो है उसको operating temperature पे लाने के लिए जो है engine को तो यह काड़ है इसका अब अगला सवाल ही आता कि इस case में आपको क्या करना चाहिए तो देखे वैसे तो कोई manufacturer specifically इस बात को recommend नहीं करता है इसके कुछ बोलता नहीं है और आप लोग ने देखा हो काफी लोग तुम्हें देखें जो गाड़ी बिल्कुल तुरन चला के start कर देते हैं चलाना शुरू कर देते हैं काफी लेकिन मेरे साब से अगर आप specifically manufacturer से किसी से पूछेंगे तो आपको जरूर बोलेगा कि ऐसी situation मे जब गाड़ी का rpm 1500 के आसपास है तो आपको गाड़ी थोड़ा सा वेट करके चलाना चाहिए आपको क्योंकि आप उसको जितना रेव करेंगे अब देखें इसमें सब कुछ खेल है friction का अब अगर viscosity engine oil की बढ़ी हुई है तो उसका गाड़ापन बढ़ा हुआ है तो पूज अगर जो है oil flow नहीं कर पाएगा हर जगा पर जहां पर उसको होना चाहिए उसका transmission नहीं हो पाएगा पूज तरह से oil का तो friction बढ़ेगा इस तरह से आपका wear and tear ज्यादा बढ़ेगा आपके parts जल्दी खराब होंगे long अगर आप long term में देखें तो अलाकि आज कल गाड़ी हैं बहुत robust होती कुछ आपको पता भी नहीं लगेगा लेकिन wear and tear problem compatibility जो लोग गाड़ी थोड़ा सा ध्यान देके चलाते हैं थोड़ा सा कम चलाएंगे situation में उनके अपेक्षा आपका ज्यादा आएगा को कि friction ज्यादा बढ़ेगा साथ-साथ तो आपको क्या करना चाहिए अग गाड़ी को रेफ नहीं करना चाहिए कि आपने पूरा throttle जो है power दे दी वह सही बात नहीं क्योंकि मैंने पताया जैसे आपको आपको friction की वज़ा से जो है wear and tear problem देखनी पड़ेगी long term में अगर आप ऐसा करते हैं तो तो आप गाड़ी शुरुआत के कुछ time आराम आराम चला है जो आपको जो है फ्लूड होता है वही पूरी तरह से transmission में जो है पूरी तरह से फैल पाए हर जगा और हर चीज जो है अपने operating temperature पर जाहे हो इंजन हो चाहे हो transmission हो ब्रेक्स हो अपने operating temperature पर जल्दी जल्दी आप आए उसका आप चलाएं गाड़ी को तो उसकी लाई भी ब सब्सक्राइब करते हैं तो आप क्लच जैसे गार्डियम क्या होता है क्लच दबाके आइसकल स्टार्ट होती है इन आपको क्या करना चाहिए आपको क्लच से पैर थोजे लिए लिए अटा लिजी आप जैसे कि पूज तरह से वह transmission में जो है उसका जो गियर लूब जो वीडियो को साथ साथ चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करिये थैंक यू सो मच फो आच वीडियो